So hello my dear lovely students, आ चुका है आपका फर्स्ट राउंड डीसीसी पीएम और पीएमएम का, यानी बिहार पैरामेडिकल और पैरामेडिकल मैट्रिक का फर्स्ट राउंड का अलॉटमेंट ऑर्डर। और ये आप लोग यहाँ से देख सकते हो कि ऊपर में जो रेड आपका स्क्रॉल हो रहा है उसमें first round provisional seat allotment order of DCEC PM और पीएमएम इज़ नाउ अवेलेबल. ठीक है, तो हम लोग कैसे देखेंगे, तो कुछ नहीं करना आपको, यहाँ ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में आपको जाना है और ऑनलाइन काउंसलिंग पोर्टल में आपको डीसीसी अगर आप पैरामेडिकल के हैं तो पीएम पे क्लिक कीजिएगा सेकंड वाले पे, अगर आप पैरामेडिकल मैट्रिक के हैं तो मैट्रिक पे क्लिक कीजिएगा। जैसे हम लोग पीएम का भी चेक करेंगे एक स्टूडेंट का अपना, तो यहाँ पर आप देख सकते हो bihar paramedical counselling 2024। ठीक है, तो इसमें हम लोग रोल नंबर, पासवर्ड और सिक्योरिटी पिन डाल के हम लोग यहाँ पे कैप्चा डाल के साइन इन करेंगे। ठीक है, सो जैसा कि हम लोगों ने रोल नंबर, पासवर्ड और कैप्चा डाल के अब हम लोग साइन इन करेंगे। सो, जैसा कि देख सकते हो हम लोग लॉगिन कर लिए। लॉगिन करने के बाद कुछ आपको इस प्रकार से दिखेगा। ठीक है, तो यहाँ candidate profile, available choice, choice filling, choice locking और seat allotment result में देख सकते हैं न्यू आ गया है। तो अब इस पर हम लोग क्लिक करेंगे। ठीक है, क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इनकम्प्लीट, इनकम्प्लीट, इनकम्प्लीट दिखाएगा। ठीक है, seat allotment result, क्योंकि अभी तक मैंने इनका व्यू नहीं किया है तो view seat allotment result incomplete है। उसके बाद जो कॉलेज मिलेगा वो इनसे संतुष्ट होंगी तो अपना विलिंगनेस सबमिशन में यस टाइप करवा देंगी, यानी लॉक कर देंगी चॉइस, यानी ये कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए तैयार है। नहीं होंगी तो सेकंड राउंड में जाना है तो विलिंगनेस में नो टाइप कर देना है और सबमिट कर देना है। और उसके बाद थर्ड वाला आप देख सकते हो download provisional seat allotment order. जैसे ही आप लोग करोगे फर्स्ट राउंड का हो या आप सेकंड राउंड के लिए विलिंगनेस नो करके, यानी आप कॉलेज से संतुष्ट नहीं है और सेकंड राउंड में जा रहे हैं, तब भी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना ही है। नहीं तो आपका फर्स्ट राउंड में अगर आप नहीं गए और आपने Auto upgradation करा रखा है तो आपका क्या होगा, वो आपका सेकंड राउंड आपका इनवैलिड हो जाएगा। तो आपको जाना ही जाना है फर्स्ट राउंड में। अगर आप फर्स्ट राउंड का seat allotment से खुश नहीं हो, सेकंड में ऑटो अपग्रेड किए हो, यानी विलिंगनेस में यस नो नो टाइप करके Auto upgradation किए हो, तो भी आपको जाना ही पड़ेगा। तो चलिए उसको देखते हैं किस प्रकार से किया जाएगा। और वीडियो में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को और लाइक करना ना भूले वीडियो को। आपको Auto upgradation का पूरा अच्छा से समझाया जाएगा। सो, जैसा कि देख सकते हो इनका you are rank 2 था और इन्होंने अपना होम स्टेट लिया तो जीएनएम ट्रेनिंग स्कूल डीएमसीएच दरभंगा इनको मिला है। ठीक है, तो इनका जीएनएम स्कूल डीएमसीएच दरभंगा ही इनका चला जाएगा क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन ही इनको मिल गया और इनका ऑप्शन फर्स्ट था, रैंक इनका पूरा बिहार में नंबर 2 था। ठीक है, जनरल से इनका रैंक 2 था। ठीक है, तो यहाँ पे इन्होंने ऑप्शन 1 में दरभंगा डलवाया था, तो यहाँ इनको दरभंगा ही मिला और ये ऑटो अपडेट नहीं कर सकती। आपको अब इनको यहाँ पे सबमिट विलिंगनेस में इनको यस ही करना होगा क्योंकि इनको फर्स्ट ही चॉइस मिल गया है।
चूँकि इनको यहाँ फर्स्ट ही चॉइस मिल गया है तो विलिंगनेस सिलेक्शन में इनको फ्रीज करना ही पड़ेगा, इनके पास Auto upgradation का कोई साधन नहीं है, ठीक है। तो ये आपका पूरा यहाँ काउंसलिंग हो गया, फ्रीज करके फिर थर्ड वाला डाउनलोड अलॉटमेंट ऑर्डर कर लेना है और फिर डाउनलोड, डाउनलोड हो जाएगा अलॉटमेंट ऑर्डर। सो जैसा कि फ्रीज वाला पे फ्रीज का क्लिक करके पासवर्ड डालना होगा, तो मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। पासवर्ड डालने के बाद आपको ओटीपी जाएगा नंबर पे सबमिट विलिंगनेस को ओके करने के लिए। जैसे इनको अपग्रेडेशन अलाउड नहीं था क्योंकि इनको फर्स्ट ही चॉइस मिल गया है, अब ये अपग्रेड नहीं कर सकती हैं। अब विलिंगनेस सबमिट करने के बाद यहाँ पर इनका डाउनलोड करूँगा मैं अलॉटमेंट ऑर्डर, ठीक है। इनका फर्स्ट चॉइस ही यही था। अब डाउनलोड करने के बाद ओपन करेंगे हम लोग। जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे अलॉटमेंट ऑर्डर डाउनलोड हो गया है। सो रिपोर्टिंग सेंटर यहाँ पे सबसे नीचे में आपको दिखेगा, डीएमसीएच इनको जाना पड़ेगा दरभंगा। कब जाना है? 9 से 14 के बीच में जाना है। Auto upgradation स्टेटस नो, क्योंकि इनका रैंक 2 था जनरल कैटेगरी से, यानी ये टॉपर थी bihar paramedical की, और इन्होंने अपना होम स्टेट लिया, अपने नियर बाई कॉलेज लिया, पटना पीएमसीएच नहीं लिया। सो, इनको अब जाना होगा 9 से 14 के बीच में अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए, ठीक है। तो 9 से 14 के बीच में डीवी के लिए जाना होगा। डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लेके जाना है वो भी इस वीडियो में हम लोग बात कर लेते हैं। सो, आपने पूरा प्रोसेस Auto upgradation का समझ लिया। अब जानते हैं कि डीवी में क्या-क्या लेके जाना होगा। तो आपको ये चेक स्लिप ज़रूर लेके जाना है। छठा नंबर पे आपको चेक स्लिप मिल जाएगा। चेक स्लिप में ही जितना भी डॉक्यूमेंट्स है आपको सारा डॉक्यूमेंट्स लेके जाना होगा, वो आपको मैं पूरा भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये चेक स्लिप आपको प्रिंट आउट करवा के लेके जाना होगा। यह आपका 1 2 3 4 5 पन्नों का आपका है। एक सेट बना लीजिएगा, एक एक्स्ट्रा सेट रख लीजिएगा, कुछ गलती वलती हो जाता है उसके लिए। तो आपको डीवी में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में एक नंबर पे मैट्रिकुलेशन का आपका सर्टिफिकेट, इंटरमीडिएट का मार्कशीट और आपका एडमिट कार्ड और रिजल्ट्स वगैरह, डीसीसी का आपका एडमिट कार्ड, आपका रैंक कार्ड आपको, ठीक है। और डीसीसी के प्रवेश पत्र में चिपकाए गए फ़ोटो का छः, आपको छः पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो जो आपने डीसीसी में चिपकाया था वही। फिर आपका जाति निवासी आय, ठीक है, ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस, एसएमक्यू कोटा है तो एसएमक्यू कोटा, लास्ट जहाँ से पढ़े हैं वहाँ का आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट अनिवार्य है, ठीक है। और इतना सारा आपको लेके जाना, form part A part B भी पार्ट ए आपको मिल जाएगा। और बाकी सारे ये ऑफिशियल है, ये वहाँ पे आपको भरवाया जाएगा, ठीक है। तो इतना आपको लेके जाना है। सो इतना सारा डॉक्यूमेंट्स आप बनवा लीजिए और कोई भी दिक्कत आए कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। और अच्छे तरीके से आपको मैंने अगर समझाया तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव न्यूज़ पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.